आज के इस video में हम आप सभी को बताने वाले हैं zoom app का नाम कैसे चेंज करते हैं। अगर दोस्तों आपको भी पता नहीं है कि zoom app पर अपना नाम चेंज कैसे करते हैं तो फिर इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना कुछ देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे टॉपिक आपके पास लाता रहूँगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों zoom app पर नाम चेंज करना काफ़ी आसान है। आपको यहाँ पे क्या करना है, वीडियो को एंड तक बिल्कुल ध्यान से देखना है। और यहाँ पर आप चाहते हैं अपना zoom app पर नाम चेंज करने के लिए तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, पहले जूम एप्लीकेशन को कुछ इस तरीके से अपने मोबाइल के अंदर ओपन कर लेना है। अब जैसे यहाँ पे आप ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। नीचे के साइड में आपको कुछ इस तरह का बटन देखने को मिल रहा होगा और यहाँ पे आपको एक मोर का बटन देखने को मिल रहा होगा। जस्ट ऊपर में आपको थ्री लाइन भी देखने को मिल रहा होगा। तो आपको यहाँ पे मोर के बटन पे क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपके सामने ऊपर के साइड में आपका जो भी आईडी रहेगा उसका नाम यहाँ पे देखने को मिलेगा और यहाँ पे साइड में आपको छोटा सा एरो देखने को मिलेगा। तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे थर्ड नंबर में लिखा हुआ है डिस्प्ले नेम। तो आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, डिस्प्ले नेम वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम आ चुका है और यहाँ पे आपका डिस्प्ले नेम भी आ चुका है। तो यहाँ पर आप जो भी नाम चेंज करना चाहते हैं वो यहाँ से आप चेंज कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं अपना फर्स्ट और लास्ट नेम डालकर मैं जल्दी से चेंज कर लेता हूँ। और ऊपर के साइड में नाम चेंज करने के बाद और यहाँ पे आपको कट का बटन देखने को मिल रहा होगा, सिंपली आपको इसे कट कर देना है और यहाँ पे अपना डिस्प्ले पे नाम क्या रखना चाहते हैं वो यहाँ पे आपको डाल देना है। तो यहाँ पर अपना सेम नाम जो है वो यहाँ पे आप डाल दीजिए। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे अपना एक सेम नाम यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने ऊपर के साइड भी और नीचे के साइड भी मैंने नाम डाल दिया है और यहाँ पे नाम डालने के बाद ऊपर के साइड में आपको सेव का बटन देखने को मिलेगा। तो आपको सिंपली सेव के बटन पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही सेव के बटन पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका नाम जो है वो चेंज हो चुका है और यहाँ पे आपको एक बार बैक आ जाना है और यहाँ से देख सकते हो आपका जो भी नाम था वो यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप zoom app पर अपना नाम चेंज कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।